Bharat में आईपीएल ने कई सितारे भारतीय क्रिकेट को दिए हैं और उनमें से ऐसे सितारे जो हैं आगे चल के भारत का नाम रोशन करते हैं। ऐसे ही एक सितारा हमारे साथ मौजूद है जो कि एक सरप्राइज पैकेज बनके जो है भारतीय क्रिकेट को मिला है और कहीं ना कहीं भारतीय जो दर्शक है उनके दिल में एक अलग ही जगह इस क्रिकेटर ने बनाई है। उस क्रिकेटर का नाम है nathu singh. आज वो हमारे साथ मौजूद है, बात करेंगे किस तरीके से सफर रहा है, जर्नी किस प्रकार से रही है। तो सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you so much.
कैसे हैं आप इस कोरोना के दौर में? काफ़ी जो अप्स एंड डाउन्स लोगों की ज़िंदगी में चल रहे हैं, आप बताइए फिलहाल कैसी ज़िंदगी चल रही है और आगे किस तरीके से जो है क्रिकेट के करियर को देख रहे हैं?
कोरोना काल ने एक्चुअली सब कुछ क्रिकेट तो बिल्कुल ख़त्म ही कर चुका था एक तरीके से, क्रिकेट हो ही नहीं रही थी कुछ भी। और बाकी तो ठीक है, अभी कर रहे हैं। कोरोना काल में ये है कि थोड़ा रनिंग वनिंग फिटनेस फिटनेस थोड़ा अच्छा हो गई है और कुछ नहीं।
थोड़ा थोड़ा पीछे लेके जाना चाहूँगा मैं आपको, आज से थोड़े छः साल पीछे चलते हैं, दो हज़ार पंद्रह का टाइम में, जहाँ पे आप राजस्थान की टीम में सिलेक्ट होते हैं, उसके बाद आईपीएल कॉन्ट्रैक्ट मिलता है, बड़ा नाम nathu singh का होता है, mumbai indians उन्हें तीन दशमलव दो करोड़ में खरीदता है। उस nathu singh में और आज के nathu singh में कितना डिफरेंस है, किस तरीके से जर्नी को देखना है?
अ, उस nathu singh में और इस nathu singh में इतना फ़र्क आ चुका है कि मैं खुद को समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं पहले क्या था और अब क्या हूँ। क्योंकि पहले मैं थोड़ा सा मतलब ठीक है, मैं क्रिकेट खेलता था पहले, बॉल डालता था, सारी चीज़ करता था, बट अभी मेरे अंदर मैच्योरिटी आ चुकी है कि मुझे क्या करना है, समझ आ गई है मुझे कैसे।
हम्म
पहले मैं ट्रेनिंग वगैरह कुछ नहीं करता था, अभी मैं ट्रेनिंग करता हूँ, अपने फिटनेस को इम्प्रूव कर रहा हूँ। और सर्जरी के बाद जो अभी लिगामेंट मेरी सर्जरी हुई है, उसके बाद से मुझे पता चला कि नहीं यार, अपने को क्रिकेट खेलना है तो फिट रहना बहुत ज़रूरी है।
जी।
तो जब से मेरे को उसमें और इसमें बहुत डिफरेंस आ चुका है।
तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि जब शुरुआत हुई करियर की दो हज़ार सोलह में mumbai indians से आपकी शुरुआत होती है, गुजरात लायंस से आपको खेलने का मौका मिलता है, फिर दिल्ली कैपिटल्स में आपको जगह मिलती है, अलग अलग टीम्स थी, किस तरीके से उसको देखा आपने? क्योंकि mumbai indians ने जो है आप उनके लिए एक मैच खेल नहीं पाए, उसके बाद गुजरात लायंस ने आपको दो मैच खेलने का मौका मिला, फिर दिल्ली कैपिटल्स, यानी तीन अलग अलग टीम्स, तीन आप ही कह लीजिए लेजेंड्स के साथ आप खेले, कप्तानी के तौर पर मैं बात कर रहा हूँ, तो वो एक्सपीरियंस किस तरीके से रहा? क्योंकि राजस्थान के छोटे से शहर Sikar से आप आते हैं, उसके बाद जयपुर में आपकी शुरुआत होती है, क्रिकेट खेलना आप स्टार्ट करते हैं, लेकिन वो जो तीन आईपीएल टीम थी, उस एक्सपीरियंस को, उस तजुर्बे को किस तरीके से डिफाइन करना चाहेंगे?
पहले तो मैं mumbai indians के लिए कहना चाहूँगा कि mumbai indians तो बेस्ट टीम है। वहाँ के सारे जो भी सीनियर्स हैं हमारे ट्रेनर्स, तो वो लोग हर चीज़ को बहुत सपोर्ट करते हैं बंदे के लिए, अपने जो प्लेयर्स के लिए वो बहुत सपोर्टिव है, बहुत ज़्यादा सपोर्टिव सपोर्टिव हैं वो लोग, मतलब ट्रेनर्स का और उनके डिसिप्लिन बहुत अच्छा है वहाँ पे mumbai indians में।
जी।
और दूसरा वहाँ पे सारे लेजेंड प्लेयर्स हैं, सचिन सर हैं और रिकी सर थे, कई सारे थे, तो उन लोगों से बहुत कुछ सीखने को भी मिला था मेरे को। पहला तो वहाँ से सबसे ज़्यादा मेरे को mumbai indians से डिसिप्लिन सीखने को मिला।
दूसरा मेरे को वहाँ से अपनी फिटनेस को इम्प्रूव करने के लिए सीखने को मिला कि अगर हम कोई फिटनेस कर रहे हैं तो पहले मैं क्या करता था कि कुछ काम कर रहा हूँ, रनिंग कर रहा हूँ तो इच्छा करी इतना करना है, जब भी पुश करते थे तब भी नहीं करता था।
जी।
बट लेकिन जब मैं वहाँ पे रहा, वहाँ पे सीखा मैंने कि नहीं, आपको अगर दस करने हैं तो दस करने ही हैं, चाहे कुछ भी हो जाए।
जी।
तो वहाँ से मेरे को बहुत कुछ सीखने को मिला। और रही गुजरात लायंस में बात, तो गुजरात लायंस में रैना भाई थे, वो बहुत अच्छे थे, उन्होंने मेरे को बहुत सपोर्ट किया।
जी।
और ब्रेड हाउस से उन्होंने भी मेरे को बहुत सपोर्ट किया था।
हम्म हम्म हम्म
जबकि मेरे को फर्स्ट मैच में मैं खेला तो दो ओवर ही डाल पाया था, क्रैम्प्स आ गए थे, फिर मैं मैच नहीं डाल पाया था और शायद I think match भी हारे थे हम लोग।
हम्म। जी।
तो और शायद वो मैच में अगर मैं बॉल डालता तो शायद हम वो मैच जीतते हैं, क्योंकि वहाँ पे उसमें तीस से एक रन खा गया था शायद उन्होंने, क्या उन्होंने, तो इस वजह से।
हाँ।
और वहाँ पे सेकंड मैच के अंदर मैं मेरे को L three L four L five की इंजरी हुई मेरे को बैक, तो उसमें मेरे को बहुत कुछ हुआ। तो सारा मेन रीज़न मेरे को सब एक साथ समझ में आया कि सारा फिटनेस का खेल है, सारा फिटनेस का खेल है, क्योंकि आपका फिटनेस इंप्रूव है तो आपको इंजरी नहीं आएगी बिल्कुल भी, और आप मैच में फुल एफर्ट से बॉल डाल सकते हो।
जी।
अगर आप चलो ठीक है आप फिटनेस नहीं कर रहे हो और आप एफर्ट पूरा लगा रहे हो तो आपको इंजरी आएगी आएगी।
जी।
और रही दिल्ली की बात, तो दिल्ली में मेरे को रिकी सर वापस मिले।
जी, मुंबई से सीधा।
हाँ, वो मेरे को दिल्ली में रिकी सर मिले और रिकी सर से मेरी वहाँ पे भी बात हुई तो उन्होंने बोला कि पहले से तू काफ़ी ठीक लग रहा है और मतलब तेरा फिटनेस भी ठीक कर रहा है आजकल, थोड़ा ध्यान दे रहा है सब चीज़ों के अंदर, फोकस कर रहा है हर चीज़ करने के लिए। और वहाँ पे मैंने बॉल डालता था तो एक अच्छा सब कुछ अच्छा एटमॉस्फेयर था। रबाड़ा से बात होती थी मेरी और रबाड़ा क्लोज था मेरे रबाड़ा से, तो मैं उससे कुछ बातें बातें करता रहता था।
जी।
कहता था कि ज़्यादा टेंशन नहीं लेना, ज़्यादा सोचना नहीं है, सिर्फ ओनली सिर्फ ball well ball and normal ball, बाकी सिंगल विकेट करो और मैच से पहले सिंगल विकेट करो, नेट में कम ज़्यादा करो, फिटनेस इंप्रूव करो, फिटनेस बस फिटनेस, हर कोई सिर्फ फिटनेस, फिर फिटनेस के लिए ही बोलता था मुझे।
हाँ, क्योंकि फिट जी कुछ कह रहे हैं?
हाँ, फिटनेस इसलिए कि सिर्फ सब यही कहते थे कि फिटनेस, क्योंकि सबसे मेन इंपॉर्टेंट फिटनेस है।
बिल्कुल, क्योंकि फिटनेस स्पेशली विराट कोहली के अगर दौर की मैं बात करूं, क्योंकि जो पेस बॉलर्स हमको देखने को मिले हैं, आप बुमराह की बात कर लीजिए, मोहम्मद शमी हो गए, मोहम्मद सिराज एक अलग ही सितारा हमको मिला है। फिटनेस एक बहुत बड़ा एक पैरामीटर जो है विराट कोहली की टीम ने सेट कर रखा है। ग्लेन मैकग्रा का मैं थोड़ा यहाँ जिक्र करना चाहूँगा, क्योंकि एम आर एफ अकेडमी से आप आते हैं, जहाँ पे ग्लेन मैकग्रा ने आपके लिए बहुत ही एक कह सकते हैं हम तो एक स्पार्क आप में देखा था, स्पेशली जो इनकमिंग डिलीवरी आपकी आती है उनको लेकर उन्होंने आपकी बहुत तारीफ करी थी। उस एक्सपीरियंस को बताइए, क्योंकि एक ऐसा टेस्ट बॉलर, या आप ये कह लीजिए कि इंटरनेशनल क्रिकेट में बिना उनका जिक्र करे शायद फास्ट बॉलिंग का जगह जब हम बात करते हैं तो शायद उनके बिना जिक्र करे तो शायद हम शुरुआत भी नहीं कर सकते हैं।
उनका नहीं कर सकते।
तो उस एक्सपीरियंस को बताइए कि उनकी मेंटोरशिप में कैसा सफ़र रहा, कौन कौन से टिप्स आपको ऐसे मिले जो कि आपने एग्जीक्यूट किए और आपको कामयाबी मिली।
मेरे को वहाँ पे सीखने को मिला कि मैगरा सर ने मेरे को कहा कि आपका बॉल अंदर अच्छा आता है, क्योंकि हम लोग जब भी एम आर एफ जाते हैं तो एम आर एफ के अंदर ट्रेनिंग वगैरह ये सब कैंप लगते हैं, फिर उसके बाद में वो लोग मैचेस करवाते हैं अपने ग्राउंड्स के ऊपर अपनी एम आर एफ की टीम के साथ में। तो मैं वहाँ पे जब बॉल डाल रहा था तो मैंने उनके जो भी बैट्समैन थे, ओपनर बैट्समैन थे, मेरे को शायद उनका नाम याद नहीं है, उनको सबके मैंने बोल्ड मारा था, कैच आउट एक भी नहीं था, सब बोल्ड थे।
हम्म
मैंने उस मैच में भी पाँच विकेट लिए थे शायद। तो मैगरा सर ने मेरे को बोला कि इसका अंदर अच्छा आता है बॉल, मतलब सीम से सीम होता है इसका ball, off the wicket seam होता है, जबकि चेन्नई में आपको पता है कैसे विकेट होते हैं, तो पटरे विकेट होते हैं, एकदम टर्निंग विकेट होते हैं।
hmm बिल्कुल, हाँ, स्पिन फ्रेंडली।
और मेरा वहाँ पे भी सीम हो रहा था बॉल, अच्छा कट हो रहा था बॉल, न्यू बॉल।
हम्म
तो उन्होंने मेरे को बोला कि अच्छा अंदर डाल रहा है ये, इसको अगर थोड़ा सा इसको रिस्ट, इसका जो रिस्ट है वो ये ऐसे है, तो ये रिस्ट को क्या नाम है अगर ऐसे कर ले तो इसका आउट स्विंग भी अच्छा हो जाएगा।
हम्म हम्म
बट लेकिन फिर बाद में मैंने बोला कि सर मेरा, मैं सब कुछ इन स्विंग से ही खेल रहा हूँ और मेरे को बेटर यही लग रहा है कि मैं अगर कुछ नया चेंज करने जाऊँगा तो मैं इन स्विंग भी से भी चला जाऊँगा।
हम्म
तो उन्होंने बोला कि ठीक है, फिर फिर तू जो कर रहा है वही बेटर है, बस थोड़ा सा तेरे को एक्शन में थोड़ा सा तू ज़्यादा साइड होना है तो तेरे को थोड़ा सा हाथ ओपन करना पड़ेगा, क्योंकि तेरे को बैक इंजरी हो गई।
हम्म हम्म
और वाकई में उन्होंने कहा था, फिर उसके बाद ही मेरे को बैक इंजरी मेरे को गुजरात लायंस में हो गई थी।
अच्छा,
और अभी भी मतलब मेरे को थोड़ा थोड़ा स्टिफनेस रहता है बैक में। तो ये चीज़ उन्होंने मेरे को बताई थी, सारी चीज़ें बताई थी। और बस इस बॉलिंग के बारे में तो उन्होंने मेरे को इतना ही बताया था।
तो कहीं ना कहीं इंजरी के हिसाब से आप ये कह सकते हैं कि जो करियर एक चढ़ाव ले सकता था, कहीं ना कहीं इंजरी एक बहुत बड़ा फैक्टर रहा।
बिल्कुल, मेरे लिए इंजरी इतना बड़ा फैक्टर रहा। जब मेरा पिक टाइम चल रहा था, गुजरात में मैच खेल रहा था, मैं वहाँ से अच्छी बॉल डाल रहा था, मैंने पंजाब पंजाब के अगेंस्ट भी अच्छा बॉल डाला, विकेट भी लिया था मैंने मनन वोरा का पहले ही ओवर में, और मैंने शायद आठ रन कुछ दिए थे, सात या आठ रन दिए थे। और वहाँ से मेरा अगर मैं कोई इंजरी नहीं होती, मैं फिट होता, तो आज मैं मतलब कंट्री के लिए खेल रहा होता बेसिकली, क्योंकि मुझे अपने ऊपर इतना कॉन्फिडेंस है कि मतलब मैं कर, कर सकता हूँ। मैं अभी भी मतलब अभी इंजरी हुआ है, मैं कम बैक करने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं वापस कम बैक करूँगा डेफिनेटली।
अब मैं थोड़ा आपको आपके बचपन के दिनों में लेके जाना चाहता हूँ, क्योंकि कई हमने ऐसे क्रिकेटर्स भारत में देखे हैं। आप इरफान पठान की बात करिए, यूसुफ पठान की बात करिए, काफ़ी एक गरीब घर से वो आते हैं। कहीं ना कहीं वो माहौल आपने भी अपनी ज़िंदगी में देखा। आपके फादर जो हैं एक वायर फैक्ट्री में जॉब करते थे और ज़्यादा उनकी तनख्वाह नहीं होती थी, और वो इतना उनमें डेडिकेशन था, पैशन था कि वो आपको बड़ा बनते हुए देखना चाहते थे। आप बड़े सक्सेसफुल क्रिकेटर भी बन गए, आपने आईपीएल में आपका सिलेक्शन भी हो गया, उसके बाद भी वो लगातार हमको काम करते हुए नजर आए। आपने कई बार उन्हें कहा कि आप जो है अब आराम कर सकते हैं, मैं जो है बढ़िया जो है मेरा अच्छा खासा जो है क्रिकेट चल रहा है, सब कुछ है। वो बचपन के दिन और आज के दिन जब आप अपने फादर को देखते हैं, मुझे एक मार्गदर्शन आपको बचपन में मिला, एक दिल से जो है उन्होंने आपको एक तरीके से अभी कह लीजिए करेज के साथ, पैशन के साथ सपोर्ट किया। फैमिली के बारे में बताइए, स्पेशली फादर के बारे में, कि अगर वो इस तरीके से सपोर्ट नहीं करते तो क्या जो है आगे चल के जर्नी किस प्रकार से रहती, और अगर क्रिकेटर नहीं होते तो क्या कर रहे होते आप?
देखो, मेरा क्रिकेट मेरा सपना ही है और सपना था, सपना है, मेरा पैशन है, सब कुछ यही है। क्योंकि मुझे सिर्फ क्रिकेट खेलना था। मेरे को सुबह से शाम मेरे को सिर्फ क्रिकेट दिखता था।
हम्म
मैं पढ़ने जाता था तो स्कूल से बंक मार के क्रिकेट खेलने निकल जाता था। तो फादर ने मेरे को देखा कि इसको क्रिकेट खेल रहा है, तो फिर मेरे को जैसे मैंने ट्वेल्थ पास आउट हुआ तो मेरे फादर ने बोला कि चल ठीक है तेरे को मैं डाल देता हूँ।
हम्म
उन्होंने बोला, उन्होंने सोचा कि दो तीन महीने के लिए डाल के देखते हैं, मन भर जाएगा फिर छोड़ देगा।
हाँ
पर मैं वहाँ से अच्छा करने लगा। फिर मेरे सुराना एकेडमी से खेला था मैं, सुराना एकेडमी वालों ने बताया कि बोले अच्छा कर रहा है लड़का, अच्छा बॉलर है, फास्ट बॉलर है, आगे बन सकता है कुछ।
हाँ
फिर सुराना सर ने मेरी फ़ीस माफ़ कर दी, तो फिर मैं वहाँ से खेलने लगा। फिर धीरे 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 आगे चलता गया, मैं बढ़ता गया। बाद में फिर सब कुछ होता रहा। फिर जब मैं फादर के लिए जब साढ़े तीन करोड़ में बिका तो मेरे फादर बहुत खुश हुए थे।
हाँ
मेरे फादर फैक्ट्री से जल्दी आ गए थे, पूरी फैक्ट्री में मिठाई बांट रहे हैं सबको, क्या कर रहे हैं, घर पे भी सब न्यूज़ रिपोर्टर्स वगैरह सब लोग पहुंच गए थे।
जी
तो मतलब और उनको उनसे मेरे को बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है। वो आज भी मुझे ये कहते हैं कि बेटा कभी लाइफ में ये मत सोचना कि तू गिर रहा है, खड़ा हो रहा है। जब गिरता है इंसान तब उसको कुछ सीखने को मिलता है।
बिल्कुल
जब इंसान गिरता है तो उसको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। और आज वो चीज़ों से मैं मेरे फादर की बात सुन के ही मैंने आज वापस से मेरा सब कुछ सही हो रहा है। मैं वापस कम बैक कर रहा हूँ, क्योंकि इंजरी एक ऐसी चीज़ होती है, आपको बताया था मैंने, इंजरी बहुत बेकार चीज़ होती है लाइफ में फास्ट बॉलर का। तो वही चीज़ें सब स्टार्ट हो गई है। अब फिर से जहाँ से स्टार्ट किया था वहीं से वापस स्टार्ट कर रहा हूँ और सारी चीज़ें सेम मेरे को आज जब मैं करता हूँ तो मुझे वही चीज़ें सब नज़र आती है कि मैंने स्टार्ट किया था कैल्सिनी से, कैल्सिनी पे भी मैं कैंप चल रहा है, फिर मैं ये कर रहा था वो कर रहा था, सब चीज़ें वहीं से स्टार्ट हो रहा है।
हाँ हाँ
और अगर मैं क्रिकेट नहीं खेल रहा होता तो आज मैं कहीं ना भी कहीं मेरे फादर के साथ में कुछ ना कुछ जॉब कर रहा होता फैक्ट्री में या कहीं पे।
बिल्कुल, जिस तरीके से आप अभी चीज़ें बता रहे हैं, जाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी नज़र आ रही है। कहीं ना कहीं आपको अपने पुराने दिन याद आ रहे हैं जहाँ पे आप नेट प्रैक्टिस की बात कर लीजिए, फिटनेस सेशंस जो होते हैं, क्रिकेटर जब उस राह पे जा रहा होता है तो जाहिर सी बात है कि काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट वो फील करता है। अब थोड़ा उस ऑक्शन डे के बारे में बात करते हैं, क्योंकि मैंने कहीं पढ़ा है कि आ, आप मंदिर भी गए थे, सौ किलोमीटर दूर जो है आपके घर से था, आप प्रार्थना करने गए थे, उसके बाद आप घर पे आते हैं, खेल रहे होते हैं, आप क्रिकेट खेल रहे होते हैं, फिर आपका नाम जो है वो लिया जाता है कि nathu singh की जो है बिल्कुल बोली लगाई जा रही है, और फिर आपका जो है पूरा वो एक करोड़, दो करोड़ और तीन करोड़ पे जो जैसे जैसे सिलसिला आगे बढ़ता जाता है, तब दिल में क्या चल रहा था, किस तरीके से दिल जो है धक धक कर रहा था उस वक्त?
ऐसा था कि अ, आपने कहा कि मैं मंदिर गया था, बिल्कुल मैं मंदिर गया था। मंदिर से फिर मैं आया भी था, घर पे आया, फिर हम लोग सब बोले कि यार ऑक्शन में तो बहुत टाइम लगेगा, चलो ठीक है मैच वैच ही खेल लेते हैं।
हाँ।
तो हम लोग टेनिस बॉल से मैच वैच खेल रहे थे। फिर हमारे एक फ्रेंड का फ़ोन आया कि नाथू की बोली लग रही है, ऑक्शन स्टार्ट हो गया है, नाथू का नाम आ गया। फिर हम हमारे एक फ्रेंड के घर पे गए थे, वहीं बैठे थे, वहीं देख रहे थे। तो हम लोग सारे जितने भी प्लेयर्स हम मैच खेल रहे थे टेनिस बॉल से, सब उसी के घर गए और वहाँ जाके हम लोगों ने वह देखा। स्टार्टिंग वही मैंने देखा कि यार दस लाख हो गया, ठीक है, अब एक बार ऑक्शन लग गया अपना, ठीक है। फिर दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, एक दो तीन, ऐसे वो चलता गया। तो मतलब लोग खुशी होते रहे, होते रहे, होते रहे। फिर जब साढ़े तीन पे सोल्ड हुआ मैं, तो मतलब बहुत खुशी भी हुई।
और सब लोग बहुत खुश हुए थे, फ्रेंड्स मेरे सारे सारे फ्रेंड मेरे सब खुश थे।
अब कुछ नाम मैं लूंगा जिसका आपको एक जो है शब्द में बिल्कुल उसका आंसर देना है। सबसे पहला नाम महेंद्र सिंह धोनी,
अ, इनका महेंद्र सिंह धोनी जी का तो यह है कि वो बहुत अच्छे इंसान हैं और बहुत सपोर्टिव है।
विराट कोहली,
वो वो भी सेम बहुत अच्छे हैं और बहुत सपोर्टिव है, पॉजिटिव है बहुत ज़्यादा। हमेशा बात करते हैं तो पॉजिटिव बोलते हैं।
रविंद्र जडेजा, सर जडेजा जिनके साथ आपने अच्छा खासा टाइम स्पेंड किया गुजरात लायंस में।
उनके साथ मुझे एक मतलब फ्रेंड जैसा फील होता है कि उनसे मैं सारी बात शेयर कर सकता हूँ।
अब आने वाले जो यंगस्टर्स हैं, जो बडिंग क्रिकेटर्स हैं, जो कि क्रिकेट को अपना करियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे? क्योंकि फिटनेस की जो आपने बात बोली है, क्योंकि अगर फिटनेस है तो सब कुछ है, अगर फिटनेस अगर आपकी सही नहीं है तो जो एक लेवल ऑफ डिमांड जो एक ये खेल मांगता है क्रिकेटर से, जो आपको जुनून चाहिए, जोश चाहिए, उसके साथ फिट रहना बहुत ज़रूरी है। हेल्थ is wealth जिसे कहते हैं। क्या कहना चाहेंगे यंगस्टर्स को, अपकमिंग जो क्रिकेटर्स हैं, कि क्या ऐसा वो ज़िंदगी में करें, स्पेशली जब गेम में करें, जिससे कि वो अगर इंजरी भी कुछ आती है तो उसे फटाफट जो है उसको बैरियर ज़्यादा ना बनाए, क्योंकि हमने ऐसे कई क्रिकेटर देखे जिनकी इंजरी आई और उनका करियर बिल्कुल ख़त्म हो गया। वो चीज़ ना हो, इंजरी आती है तो उसको जिस तरीके से है, एन सी ए की अगर मैं बात करता हूँ तो फिलहाल काफ़ी बातें ऐसी होती हैं कि इंजरी खिलाड़ियों को हो रही है, तरीके से जो है वहाँ पे रिजॉल्व नहीं कराया जा रहा, तो उसको लेके आपका क्या कहना है कि किस तरीके से खिलाड़ी जो है अपनी इंजरी को क्रॉस करके अपना करियर वापस से रिज्यूम कर सकता है?
मैं तो मेरा तो यही कहना है कि सबसे पहले आपको तो बताया था कि फ़िटनेस बहुत ज़रूरी है और फिटनेस का ये है कि इंजरीज, अगर आप फिटनेस नहीं करोगे तो आपको इंजरीज आएगी। और इतना सोचने वाली बात नहीं, अगर इंजरी आती है तो आप रिहैब करो, प्रीहैब करो, जो भी आप ट्रेनिंग कर रहे हो वो करो, आपके फी अच्छे फिजियो से मिलो, ट्रेनर से मिलो, उनसे जाके आप बात करो, उनको दिखाओ, बस यही कहना चाहता हूँ मैं। बाकी ये है कि अपने आप को बस फिट, ये है कि फिट रखना है तो फिटनेस ज़रूरी है, बस मेरा आज यही कहना है कि फिटनेस ज़रूरी है।
देखिए जी, जिस तरीके से nathu singh ने nathu singh जी ने ये चीज़ बोली है कि फिटनेस है तो सब कुछ है, यानी हेल्थ is wealth जिसे हम कहते हैं, उसको आप बिल्कुल मोहर लगा दीजिए। उस पूरी जो जो एक लाइन है बिल्कुल उसमें बिल्कुल सच्चाई है। तो उसके लिहाज से आपको मेहनत करना है, परिश्रम करना है, हार कभी नहीं माननी है। नेवर से डाई एटीट्यूड जिसे कहते हैं, वो बिल्कुल nathu singh जी के अंदाज में नज़र आ रहा है। उम्मीद करेंगे सर कि आप आगे चल के जल्द से जल्द भारत को रिप्रेजेंट करें, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आप में वो बिल्कुल जुनून वापस से जो आप कह रहे हैं लौट आया है, वो पैशन दिख रहा है, करेज दिख रहा है। बिल्कुल उम्मीद करेंगे सर आप फटाफट जो है बिल्कुल पहुंचें। जाते जाते क्या कहना चाहेंगे sportstiger के सभी दर्शकों को?
Thank you so much. और आप लोगों को जो मैंने बताया कि फ़िटनेस ज़रूरी है तो बस वही ज़रूरी है। फ़िटनेस है तो सब कुछ है, वरना फ़िटनेस ही तो आप कितना भी ऊपर चले जाओ वापस नीचे आ ही जाओगे।
तो ये थे nathu singh जिन्होंने अपना फिटनेस को लेके बिल्कुल मंत्रा साफ कर दिया है कि फिटनेस है तो सब कुछ है। देखते हैं किस तरीके से nathu singh जो है कमबैक कर पाते हैं इंडियन टीम में। फिलहाल इस वीडियो में तो इतना ही। sportstiger को जो है फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन की जो बेल है उसे भी प्रेस कर दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।